जय हिंद दोस्तों। Bandhan bank and Pidilite industries इन दो स्टॉक्स पे आज स्टडी करने वाले हैं एंड साथ ही उम्मीद करता हूँ जो हॉलीडे सीजन चल रहा है उसको आपने बखूबी एंजॉय किया है, पूरी तरह से चिल हो गए हो एंड उम्मीद करता हूँ नया साल जो है 2022 आपके लिए बहुत ज़्यादा you know बढ़िया रहे, लाइक आपके स्टॉप लॉसेस ट्रिगर ना हो। वैसे तो मेरे कहने से ऐसा होगा नहीं, बट उम्मीद यही करता हूँ कि आपके स्टॉप लॉसेस ट्रिगर ना हो, टारगेट सेट हो एंड बढ़िया तेज़ी में आपका पोर्टफोलियो बना रहे। एंड पिछले दिनों जिन स्टॉक्स पे स्टडी की थी उसका अपडेट दे दूँ। सबसे पहले विप्रो आज टारगेट हिट हो गया पहला सात सौ रुपये का। In fact majority of the IT stocks focus में, यहाँ पे ध्यान दीजिए। फिर डी लिंक 162 का पहला टारगेट था वो फ्राइडे के सेशन में हिट हुआ एंड 170 के दूसरा टारगेट था वो आज हिट हुआ। कुछ 171 का हाई लगा के स्टॉक नीचे अभी काम कर रहा है। नेक्स्ट गोका गोकलदास, जी हाँ गोकलदास एक्सपोर्ट्स, उसका हमारा टारगेट था 310 का, उसको मैंने मिस किया था, वो भी एक्चुअली हिट हो गया है। एंड अभी I guess Friday के सेशन में, आज के सेशन में 327 का कुछ हाई लगा के नीचे आया है। तो ये अपडेट था। अच्छे स्टॉक्स में बने रहो, पैसे बनेंगे। एंड एक स्टॉक बताऊंगा, ध्यान रखिए, आ, जो ओ माइक्रॉन के बारे में चर्चा चल रही है ना, तो जो टेस्टिंग वाली कंपनी है उस पर ध्यान दीजिए। एंड पिछले दिनों जहाँ पे हमने स्टडी की थी that was metropolis, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, Metropolis triple three seven point nine five का एक इंपॉर्टेंट हर्डल है। इसको ब्रेकआउट, इसको निकाल देना ऊपर की तरफ, यानी कि ब्रेकआउट हो गया ना, इसको निकाल दिया ऊपर की तरफ, बड़े लेवल्स देखने मिलेंगे। तो ये स्टॉक्स के अपडेट्स पिछले दिनों के। एंड अभी फ्रेश स्टडी बंधन बैंक, यहाँ पे क्या हो रहा है थोड़ा सा जूम करेंगे सबसे पहले। एंड पिछली बार हमने स्टडी कब की थी, it was in the month of July. And यहाँ पे देखने मिल रहा था ये एक रेजिस्टेंस था 320 का। ये देखो, ये जो लाइन है इसको मैं एक्सटेंड कर देता हूँ थोड़ा सा, यहाँ पे लाइन को मैंने एक्सटेंड कर दिया। एंड ये यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट कब हुआ एंड हिट कब किया, 7 अक्टूबर को निकाला ऊपर की तरफ। एंड जो ऊपर की तरफ हमारा टारगेट था it was rupees three fifty, तो वहाँ से बस एक रुपये सत्तर पैसे हिट करके नीचे आ गया, मतलब उसको हिट करना रह गया। एंड 348 से स्टॉक में लगातार करेक्शन हो रहा है, अभी स्टॉक वहाँ से एक सौ दस रुपये नीचे है। अब आने वाले दिनों में स्टॉक में एक्शन क्या हो सकता है, यहाँ पे देखिए। सबसे पहले अपनी एक कर्व पैटर्न भी यहाँ पे कंप्लीट कर दी स्टॉक ने, इसको मैं यहाँ सेट कर देता हूँ, ये हो गया सेट। एंड अभी काम किस तरह से हो रहा है उस पर ध्यान देना है। काम हो रहा है कुछ इस तरह से, ये देखिए स्टॉक जो है इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, एक ही चैनल में स्टॉक जो है नीचे की तरफ लगातार आ रहा है, इसको मैं सेट कर देता हूँ। एंड आज का जो सेशन है वहाँ पे ब्रेकडाउन होने की कोशिश हुई थी, मतलब इस चैनल से बाहर निकलने की कोशिश हुई थी, बट स्टॉक फिर से उसके अंदर आ गया, मतलब अभी तक क्लोजिंग हुई नहीं है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा क्लोजिंग के ऊपर। अभी आने वाले दिनों में एक्शन क्या होगा, सबसे पहले जो इमीडिएट रेजिस्टेंस है स्टॉक का वो मैं आपको बता दूं, वो देखिए ये जब स्टॉक नीचे आया तो कुछ दिनों तक एक बेस बनाया था दो सौ सड़सठ के आसपास, 270 के आसपास, फिर एक रेजिस्टेंस बनाया था ऊपर की तरफ, वो ये लाइन है, ये लाइन को देख लो। अब ऊपर की तरफ ये निकलेगा तब कुछ तेज़ी बन सकती है। इसका कलर जो है मैं दे देता हूँ ग्रीन। अब ये रेजिस्टेंस कौन सा है वो मैं बता देता हूँ, वो है इस रेंज की हाईएस्ट क्लोजिंग। अच्छा, सबसे पहले बता दूँ ये स्टॉक काफ़ी वॉलेटाइल है, यस वॉलेटाइल रहने वाला है एंड वॉलेटाइल ही है। तो प्रेजेंट लेवल से जो मैं लेवल बताऊंगा ना ऊपर की तरफ का, वो भी आपको थोड़ा ऊपर की तरफ का दिखे, दिखेगा। एंड जो रेजिस्टेंस है वो है 282.85। यहाँ से तकरीबन अगर आप देखो तो चालीस रुपये दूर है। बट हाँ, यही फैक्ट है, ऊपर की तरफ का रेजिस्टेंस स्टॉक के लिए यही है। बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, पिछले दिनों बहुत बढ़िया तरीके से मतलब पिटाई हुई है यहाँ पे। एंड नीचे की तरफ स्टॉप लॉस अगर लगाना है तो 230 आज का लो है ये, जी हाँ आज का लो है ये। ये अब तक का इस रेंज का मतलब लोएस्ट लेवल है, यहाँ से बाउंस लेके ऊपर आने की कोशिश की है, तो ध्यान में रखिए 230, 282 ये आपके लिए एक रेंज बन गई। सो ट्रेडर्स करना क्या है, आपके लिए स्ट्रैटेजी क्या बनी है, जो दो दिन से लेकर पाँच छः दिन तक डिलीवरी लेकर काम करते हैं, 280 के आसपास आ गया प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। नीचे की तरफ 230 के आसपास आ गया तो अपनी कैपेसिटी के हिसाब से निकल जाओ, या फिर एक रिस्क लेना है तो वहाँ पे बाइंग कर सकते हैं। अब एक महीने की बात करेंगे, माफ़ कीजिएगा एक महीने नहीं, शॉर्ट टर्म की 282.85 ऊपर की तरफ निकाल दिया, लाइक वॉलेटाइल तो सबसे बहुत बहुत ज़्यादा है ये स्टॉक, ऊपर की तरफ निकाल दिया, ऊपर की तरफ बंद होना शुरू हो गया, तो कहाँ सेटल होगा, 295, 310 इस रेंज में सेटल होगा। ये कम से कम शॉर्ट टर्म यानी कि एक से तीन महीने की बात करें, 282 को निकाला तो। एंड जिनको इन्वेस्टमेंट करना है ऑलरेडी इस रेंज के नीचे काम कर रहा है, अभी दो सौ इक्यावन एक निचला स्तर था, उसके नीचे काम कर रहा है 240 के आसपास। तो जिन्होंने इस रेंज में इन्वेस्टमेंट किया है डरने की कोई बात नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब नीचे की तरफ जो नेक्स्ट लेवल दिखता है वो है 200। जिनको नया इन्वेस्टमेंट करना है दो सौ रुपये के लिए रुको, उसके आसपास इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। और एक चीज़ बता दूं, अगर आप में वॉलेटिलिटी झेलने की कैपेसिटी नहीं है तो इस बैंक से दूर रहो, सिर्फ ट्रेडर्स ही इस स्टॉक में हाथ डालिए। जिनको इन्वेस्टमेंट करना है H D F C bank, I C I C I bank, Axis bank, यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे बढ़िया पैसे बन सकते हैं लंबी अवधि में। अब दूसरे स्टॉक पर स्टडी करेंगे, उसके पहले एक update, and the update is this. सबसे पहले तो जो भी चीज़ आपको हमारे चैनल पे दिखाई जा रही है ना, उसमें से कोई भी चीज़ स्पॉन्सर्ड नहीं है इस वीडियो में, ठीक है। जो डीमैट अकाउंट ओपनिंग के भी मैं बात कर रहा हूँ, अगर आप हमारे रेफरल लिंक से ओपन करते हैं तो जी हाँ कुछ फ़ायदा हमारा हो जाता है। और ऑफर क्या है डीमैट अकाउंट ओपनिंग का, और ये ऑफर है फाइव पैसा डॉट कॉम की तरफ से है। एंड जैसे आप अकाउंट ओपन करते हैं, सबसे पहले तो अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है। दूसरी बात, पहले महीने के लिए जो ब्रोकरेज चार्जेस आपको पे करने हैं वो है zero rupees per order, and पहले महीने के बाद आपको पे करने हैं ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर।
एंड अगर एंड अगर अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो गया तो आपके अकाउंट में फाइव पैसा डॉट कॉम की तरफ से टू फिफ्टी रुपीज़ क्रेडिट किए जाएंगे आपके अकाउंट में एंड उन पैसों से आप आपकी पसंद के शेयर्स खरीद सकते हैं। एंड लेटेस्ट ऑफर को जानने के लिए आप सबसे पहले फाइव पैसा डॉट कॉम जो है इनका वेबसाइट विजिट कर लीजिए, ऑफर को जानिए, समझ लीजिएगा, फिर ही अकाउंट ओपन कीजिएगा अगर आप करने का प्लान कर रहे हैं तो। दूसरे स्टॉक पे आ गए हैं, स्टॉक का नाम है पीडीलाइट इंडस्ट्रीज एंड पिछली बार study की थी पाँच अगस्त महीने के आसपास एंड समझ में आ रहा था कुछ बाईस सौ नब्बे, बाईस सौ नब्बे के आसपास एक रेजिस्टेंस था, एक रेंज थी, कंजेशन था, उसको ऊपर की तरफ निकाला स्टॉक ने। जो हमारी रेंज थी ऊपर की तरफ टारगेट की चौबीस सौ पच्चीस सौ बीस, इसको हिट करेगा तो स्टॉक ने जो है ऊपर की तरफ जो हाई लगा दिया था वो था पच्चीस सौ बत्तीस। जी हाँ, पच्चीस सौ बीस हमारा हायर एंड था एंड पच्चीस सौ बत्तीस वहाँ पे हाई लगा के स्टॉक नीचे आ गया। तो अब लेटेस्ट study कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे क्या हो रहा है स्टॉक में, यहाँ पे देखिए सबसे पहले स्टॉक देखिए धीरे धीरे करके एक ही चैनल में ऊपर की तरफ चला, ऊपर की तरफ चला, फिर नीचे आया, ब्रेकडाउन हो गया, ब्रेकडाउन हो गया, फिर और एक बार ऊपर की तरफ किस तरह से गया देखिए, फिर से एक ही चैनल में ऊपर की तरफ गया। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लूँगा तो हमें क्लैरिटी मिल जाएगी और कि क्या चल रहा है। देखिए पैरेलल चैनल में गया, ब्रेकडाउन हो गया, पैरेलल चैनल में गया, ब्रेकडाउन हो गया। फिर यहाँ पे स्टॉक ने देखो क्या किया, अपने एक कर्व पैटर्न को कंप्लीट कर दिया। इसको मैं सेट कर देता हूँ अच्छी तरह से ताकि क्लैरिटी मिले हमें, पूरी क्लैरिटी होनी चाहिए, ठीक है। ये हो गया कर्व। एंड अभी पिछले तकरीबन कितने सेशन से, पंद्रह दिसंबर से, आज सत्ताईस तारीख है, लगभग बारह दिन हो गए, उसमें एक्टिव सेशंस कितने थे ज़रा काउंट कर लीजिएगा आप। It is around तीन छः आठ आठ, जी हाँ आठ सेशंस हो गए। यहाँ पे हमको समझ में आ रहा है एक ही रेंज में स्टॉक काम कर रहा है। अब स्टॉक के जो इमीडिएट रेजिस्टेंस है ऊपर की तरफ वो कौन सा है, ये जिस रेंज में काम कर रहा है वो तो ऊपर की तरफ स्टॉक निकाल ही देगा, बट जो इमीडिएट रेजिस्टेंस है वो है ये वाला दिन। देखिए ग्यारह नवंबर की जो क्लोजिंग है उसके ऊपर स्टॉक का निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये देखिए, ये मैंने लाइन ड्रॉ कर दी and the level is two four seven four, इसके ऊपर स्टॉक बंद होगा तभी बात बनने वाली है। एग्जैक्ट लेवल है देखिए टू फोर सेवन फोर, ग्यारह नवंबर की क्लोजिंग। अब इसके अभी आपके लिए रेंज बन गई। अच्छा, नीचे की तरफ स्टॉप लॉस क्या लगाना है और स्टॉप लॉस का लेवल है ये, यहाँ पर मैं एडिट करके लिख देता हूँ। स्टॉप लॉस का लेवल है ये, it is two three nine zero. ये पिछले तीन चार सेशन, जी हाँ तीन चार सेशंस का, जी हाँ तीन चार सेशंस का लो है तेईस सौ नब्बे। इनफैक्ट ये अब तक की, ये जो पंद्रह दिसंबर मैंने कहा वहाँ की अब तक की कमज़ोर क्लोजिंग है तेईस सौ नब्बे। तो इसको, इसको नीचे की तरफ तोड़ देता है तो आप अपनी कैपेसिटी के हिसाब से स्टॉप लॉस लगा लो या निकल जाओ। सो रेंज बन गई two four seven four two three nine zero, मतलब चौबीस सौ पचहत्तर के आसपास आ गया, बेच दिया जो भी पोजीशन है, या फिर तेईस सौ नब्बे या चौबीस सौ के आसपास आ गया, अपनी कैपेसिटी के हिसाब से थोड़ा रिस्क लेके खरीद सकते हो। तो ये हो गया कॉन्ट्रा ट्रेड का बात। अब शॉर्ट टर्म की बात करेंगे, टू फोर सेवन फोर को ऊपर की तरफ निकाल देता है तो अपडेटेड टारगेट अब क्या हो गए, किस रेंज में स्टॉक जा सकता है, जिस रेंज में स्टॉक जा सकता है ब्रेकआउट होते ही एक से डेढ़ महीने में वो है two five seven five and two seven double zero.
पच्चीस सौ पचहत्तर, सत्ताईस सौ इस रेंज में स्टॉक जा सकता है। एंड गिरावट होती है तो जी हाँ, अच्छे अच्छे फंडामेंटल्स वाले स्टॉक भी जो है मार्केट में गिरावट होती है तो स्टॉक्स नीचे आते हैं। तो कहाँ पे खरीदारी कर सकते हैं और रेंज है ये बाईस सौ पचास एंड टू वन सेवन फाइव, इस रेंज के आसपास स्टॉक मिलता है। तो आप बिना किसी झिझक के, बिना किसी डर के, बिना किसी के इन्विटेशन के इन्वेस्टमेंट कीजिए। फंडामेंटली अच्छे स्टॉक्स हैं एंड मार्केट में करेक्शन तो आते ही रहेंगे, फंडामेंटली अच्छे स्टॉक्स में रहेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड अगर आप चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा चार हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होने वाले थे, तो हम इंट्राडे आइडियाज़ जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पे मैं फ्री में शेयर कर रहा हूँ सभी के साथ up till thirty first of December. तो आपको अगर इंट्राडे में काम करने में इंटरेस्ट है तो टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। एंड जो जानकारी आपके सामने पेश की है वीडियो के माध्यम से लगी कैसी है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएगा ज़रूर। एंड अगर आपको लगता है वो काम में आने वाली है आपके या फिर आपके किसी फैमिली या फ्रेंड्स के, तो प्लीज़ जानकारी उनके साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।